वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन कैसे होता है, तो सबसे पहले जान लीजिए इस गठन में दो अस्थायी व्यक्तियों की जरूरत होती है। वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति के गठन में दो अस्थायी व्यक्तियों की जरूरत होती है, जिसमें सबसे पहला होता है वार्ड सदस्य और दूसरा होता है कौन, तो जो सरकार के, जो यानी कि ग्राम पंचायत के त्रिस्तरीय पंचायती राज के द्वारा जो चुना गया व्यक्ति है, सबसे पहला वार्ड सदस्य और दूसरा पंच। यह पंच उसका सदस्य होता है, किसका, तो वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का। अब एक बात अभी हम भूल गए हैं, अब यह जान लीजिए वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति में कितने सदस्य की चुनाव होती है, कितने सदस्य की चुनाव होती है। तो इस बात का याद रखिएगा कि ग्राम स्तर की सरकार चलाने के लिए सात लोगों की जरूरत होती है उसमें। अब इसका गठन कैसे होता है सबसे पहले जान लीजिए। तो यह जो वार्ड सदस्य जो चुने हुए हैं ना, जितने भी वार्ड सदस्य चुने गए हैं, जो भी यानी कि चुने गए हैं वार्ड सदस्य लोग, इन सभी को एक वार्ड सभा आयोजन करना होता है। क्या चीज को आयोजन करना होता है, तो वार्ड सभा की आयोजन करना होता है। अब वार्ड सभा का आयोजन कैसे होता है और उसका सदस्य कौन-कौन लोग होते हैं, इसमें भी वार्ड सभा का भी सदस्य होते हैं। तो उसका सदस्य यानी कि उपयुक्त, यानी कि जिस वार्ड में, जिस वार्ड में यानी कि वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन करना है, उस सभी यानी कि सभी वहां के यानी कि मतदाता उसका सदस्य बनते हैं। सभी मतदाता उसका सदस्य उस वार्ड सभा के सदस्य बन सकते हैं। यदि सभी नहीं हैं तो कम से कम, कम से कम उस मीटिंग में उपस्थित कितने लोगों की होनी चाहिए, यानी कि जितना है उसका दस प्रतिशत, उसमें जितना उस वार्ड में जितने भी व्यक्ति है उसका कम से कम कितना प्रतिशत व्यक्ति की उपस्थिति होनी चाहिए, दस प्रतिशत व्यक्ति को। अगर इससे कम है तो यह वार्ड सभा का गठन, वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन करना उचित नहीं है और यह रूल के नियम के खिलाफ है। ठीक है, इसके लिए यदि कोई ग्रामीण आवाज उठाना चाहे तो उठा सकते हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि कम से कम ग्राम वार्ड सभा के गठन कर, वार्ड सभा करने के लिए उस ward ko kya karna पड़ेगा, सबसे पहले एक अच्छा सा कोई एक अच्छा स्थल की चयन करना पड़ेगा कि किस जगह पे यह वार्ड सभा किया जाना है। और वहां पर क्या होगा कि उस वार्ड सभा में उसकी अध्यक्षता, उसकी अध्यक्षता जो करेंगे तो वह अध्यक्षता करेंगे कौन, तो वार्ड मेंबर।
वार्ड सदस्य जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वार्ड सदस्य ही उसकी अध्यक्षता करेंगे। वो अपने उस रूल के साथ सभी लोगों को उस रूल से अवगत कराएंगे कि किस लिए वार्ड सभा बुलाया गया है। सभी कामों के लिए जितने भी योजना आपके वार्ड में बनते हैं वह सभी के लिए पहले वार्ड सभा का आयोजन करना है, उसके बाद कोई भी योजना पर काम करना है, चाहे वह मनरेगा का काम कराना हो, चाहे वह किसी भी रोड बनवाना हो, चाहे किसी भी प्रकार के यदि जैसे नल जल का ही काम हुआ है तो उसमें भी पहले वार्ड सभा के आयोजन होगा, उसकी अध्यक्षता वार्ड, वार्ड खुद करेंगे, वार्ड सदस्य खुद करेंगे और उसमें उपस्थिति कम से कम उस वार्ड में 10% लोगों का, जिस वार्ड में जितनी जनसंख्या है उसका 10%। जैसे यदि मान ले कि आपके वार्ड में 600 लोगों की जनसंख्या है तो उसका 10% यानी कि दस बटा सौ, तो दो गो जीरो से दो गो जीरो कट गया, यानी कि छह दही साठ। कम से कम यदि छह सौ लोगों को वोटर लिस्ट में नाम है तो उस वोटर लिस्ट नाम में से 60 गो लोगों को वहां पर उपस्थित और सिग्नेचर होना जरूरी है। क्या चीज के लिए? तो उस वार्ड सभा को यानी कि अच्छा से वह वार्ड सभा चल गया, इसके लिए, इसकी प्रमाण देने के लिए कम से कम 60 लोगों को यानी कि उसमें उपस्थिति चाहिए। अब देखिए उस वार्ड सभा के यानी कि क्या होगा कि अध्यक्षता वो भी करेंगे। एक बात और जान लीजिए, यदि आपके यहाँ पे इंदिरा आवास यानी कि पीएम आवास योजना आता है तो उसका भी वार्ड सदस्य को उसका अध्यक्षता करके और उसमें वार्ड सभा बुला करके और सभी लोगों को बता करके और जब जो सभी लोगों को निष्पक्ष रूप से उसमें बताना होगा और उस सभी लोगों को निष्पक्ष रूप से उस वक्त में डाटा तैयार करना होगा कि इतना वार्ड, वार्ड यानी कि सदस्य को बताना पड़ेगा कि हाँ 50 गो घर हमारे वार्ड में यानी कि अलॉट हुआ है, यानी कि अब किसको किसको देना है यह सभी आप लोगों से मिल करके इसका निर्णय लेंगे, ठीक है। और इसके बारे में और इसके बारे में सभी लोगों को बताएंगे कि 50 गो लोगों में से किन किन लोगों को दिया जाना चाहिए, ठीक है। और यदि वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन हो गया हुआ है तो वही 7 सदस्यीय टीम वह पूरी चीजों की जानकारी के साथ वो अपने वार्ड में यानी कि योजना को बनाएंगे और कोई भी योजना पर काम करेंगे। बिना वार्ड सभा किए हुए किसी भी काम को करना गलत है और इसके खिलाफ यदि जनता कोई आवाज उठाए तो वह बिल्कुल सही है। उस आवाज को उठा करके बीडीओ साहब के पास जा सकते हैं, यदि मुखिया जी सही हैं तो मुखिया जी के पास जा सकते हैं, जिला में डीएम साहब के पास जा सकते हैं, मुख्यमंत्री स्तर तक भी जा सकते हैं कि बिना वार्ड सभा कराए ही हमारे ward member A to Z योजना के यानी कि पास करने की स्वीकृति करते हैं, ठीक है। अब ये बात जान लीजिए कि वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन कैसे होता है। तो वही वार्ड सभा करा करके कम से कम 10% लोगों की उपस्थिति वहां पे दर्ज करा करके और उस वक्त में दो तो पदेन सदस्य उसका होते हैं, एक वार्ड सदस्य और एक पंच, और अदर यानी कि दूसरे पांच गो लोगों को और चयन करना होता है। इस वार्ड सभा में पांच गो लोगों को चयन करना होता है। और कौन कौन लोग वहां पर, यदि पांच गो लोगों का यदि चयन हो गया, एक दो तीन चार पांच, या पांच गो लोगों का जब चयन हो गया तब आपको उस वक्त में निर्णय लेना है कि इसमें एक वा यानी कि ग्राम स्तर की सरकार चलाने के लिए एक लोगों की जरूरत पड़ता है, उसका नाम है, वह पद का नाम है वार्ड सचिव। ठीक है, वह वार्ड सचिव को यानी कि उसी वक्त आपको जरूरत पड़ेगा कि यह वार्ड सचिव होता है तो उसका तीसरे के नंबर का सदस्य होता है यानी कि वार्ड सचिव। ठीक है, और ग्राम स्तर की सरकार चलाने के लिए यह तीसरे के नंबर पे हो गए और उसके बाद चौथे नंबर पे और पांचवे और छठे और सातवें नंबर पर अलग अलग और लोगों की यानी कि नियुक्ति किया जाना है, तभी ये ग्राम स्तर का सरकार आपका चुना गया। ठीक है, और नहीं तो आपका ग्राम स्तर का सरकार नहीं चुना गया है। ठीक है, और तब तक आपके पं, आपके वार्ड में किसी भी प्रकार का कोई योजना का पास नहीं हो सकता, कोई योजना का काम नहीं होगा। यदि वार्ड सदस्य करवाते हैं तो यह बिल्कुल ही गलत है।